So hey guys welcome back in my new video Pokeverse world game. तो गाइस आज के वीडियो के अंदर हम लोग करने जा रहे हैं आइलैंड फाइव को ओपन लावा आइलैंड का। ओके तो यार वीडियो के एंड तक जरूर से बने रहना एंड यार चैनल पर नहीं तो जरूर से सब्सक्राइब कर देना। ओके तो चलो हम लोग करते हैं वीडियो को शुरू। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ एलोला के अंदर। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ लावा आइलैंड को जल्दी से जल्दी एंड लावा आइलैंड का आज हम आइलैंड फाइव को करने जा रहे हैं अनलॉक। ओके तो यहाँ पे मैं टू अनलॉक के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो चलो हम लोग करते हैं टू अनलॉक के ऊपर क्लिक। तो यहाँ पे हमें ये ले जाएगा गार्ड ट्रेनर के पास। तो चलो जाते हैं एंड यहाँ पे चैलेंज करते हैं गार्ड ट्रेनर को, देखते हैं हम इसको हरा पाते हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैंने चैलेंज कर दिया है गार्ड ट्रेनर को। तो यहाँ पे मेरा टीम आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। तो चलो हम लोग करते हैं बैटल को स्टार्ट। और यहाँ पे मैं इस बार गीबाइट को नहीं लेने वाला। ओके तो चलो हम लोग करते हैं बैटल को स्टार्ट। तो बैटल हो चुका है शुरू। तो यहाँ पे मैं पहले इसके रेशीराम को मारने वाला हूँ। तो चलो सब अटैक इसके ऊपर ही मारते हैं। तो यहाँ पे मैंने डिग मारा है इसके ऊपर एंड गलती से ये डार्क जो है ये हो के ऊपर लग गया एंड वैक्यूम वेब में मारूंगा जो हमारा रेशीराम है उसके ऊपर। तो चलो देखते कितना डैमेज आता है। यहाँ पे यहाँ पे मैंने गलती से जो डार्क राई का अटैक है वो हो के ऊपर मार दिया है। तो यहाँ पे मैंने वैक्यूम वेब मारा है तो ठीक ठाक ही डैमेज आया। तो यहाँ पे मैं फिर से रेशीराम के ऊपर सभी अटैक मारने वाला हूँ, घोस्ट एंड यहाँ पे ऑरा स्पेयर नहीं पारा पंच मारूंगा इसके ऊपर। तो चलो देखते हैं इन तीनों अटैक में ये मरता है। तो मर जा भाई जल्दी से। तो यहाँ पे इसका एचपी बहुत ही लो हो चुका है एंड लगता है इस अटैक में ये मरने वाला है। नहीं यार थोड़ा सा एचपी रह गया इसका बस। तो मार दे लुकारियो, मार दिया, चलो नाइस। तो यहाँ पे इसका जो मे, मेगा चारिज़ार्ड है ये आ चुका है। तो मैं इस बार हो को टारगेट करने वाला हूँ। तो चलो सभी अटैक हो के ऊपर मारते हैं जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पे <clears throat> मैंने सब अटैक मार दिया। तो हो ने इसका जो स्पेशल अटैक है वो मारा तो डैमेज नहीं आया। तो यार मेरा जो गार्चम है वो मर चुका है। विक्टिनी ने मारा उसके अटैक। तो भाई दोनों पोकेमोन का एचपी आप लोग देख सकते हो कितना कम कर दिया उसके विक्टिनी ने। तो यहाँ पे मैं चेंज कर लेता हूँ जल्दी से जल्दी। एंड यहाँ पे मैं किसको उतारता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली मेगा चारिज़ार्ड को उतार लेता हूँ एंड रेशीराम एंड हो को भी सोच रहा हूँ उतार लूँ जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पे मैंने इन तीनों को उतार दिया है मैदान में। तो चलो देखते हैं अब कितना डैमेज देते हैं इन तीनों मिलके। तो यहाँ पे चारिज़ार्ड ने मारा ब्लश्ड ब्रोन अटैक एंड उसके चारिज़ार्ड ने भी मारा ब्लश्ड ब्रोन अटैक। तो दोनों का ही इसका थोड़ा ज़्यादा डैमेज है मुझसे। तो यहाँ पे हो ने मारा अपना अटैक एंड फाइनली अब रेशीराम ने मारा अपना ब्लू फ्लेम अटैक। तो यहाँ पे अच्छा खासा डैमेज आया। तो यार बस एक एचपी में रह गया हो ओ। तो चलो जल्दी से मारते हो को। तो यहाँ पे हो हो मर चुका है एंड बस दो ही पोकेमोन अब बचे हुए हैं। तो चलो जल्दी से जल्दी इन लोग को मार लेते हैं। एंड यहाँ पे मेरा हो हो चुका है ख़त्म। तो नाइस। यहाँ पे फिर से मारा ब्लू फ्लेम। तो यहाँ पे डैमेज आया ठीक ठाक, चलो नाइस। एंड यहाँ पे मैं उतार देता हूँ लुकारियो को एंड यहाँ पे डार्क राई को उतार देता हूँ। तो भाई डार्क राई एंड लुकारियो का बहुत ही कम एचपी है, तो चलो देखते हैं इन, इन दोनों को ये मार पाता है भी नहीं। तो वैक्यूम वेब मारते हैं फिर से हम लोग चारिज़ार्ड के ऊपर। तो यहाँ पे मारा घोस्ट अटैक, तो यहाँ पे डैमेज आया बहुत ही अच्छा। एंड यहाँ पे ये लुकारियो ने मारा वैक्यूम वेब, तो यहाँ पे मेगा चारिज़ार्ड हो चुका है ख़त्म। तो बस विक्टनी बचा हुआ है एंड गया लगता है, नहीं बच गया, चलो नाइस। एंड यहाँ पे हार चुका है फाइनली। तो गाइस हमारा फाइनली आइलैंड फाइव हो चुका है ओपन। एंड यहाँ पे मेरा नेट थोड़ा स्लो है, तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट का ट्राई किया था, बट स्क्रीनशॉट यहाँ पे नहीं हो पाया, देख सकते हो चला गया वो वाला। तो चलो हम लोग अब जाते हैं आइलैंड फाइव के अंदर। तो चलो देखते हैं कौन कौन से पोकेमॉन हमें इस आइलैंड फाइव के अंदर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग डिलीवरी कर चुके हैं एंड यहाँ पे मेरा नेट फिर भी स्लो है। तो चलो यहाँ पे एक एस एस आर दिख रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हो मुझे एक shiny S S R plus advance flash nature का एक एस एस आर यहाँ पे दिख रहा है। तो चलो देखते हैं कौन सा पोकेमॉन है। बाप रे, यहाँ पे भी एक शाइनी पोकेमॉन है, दो दो शाइनी। ओ भाई ग्राउडॉन मिल गया मुझे शाइनी, वो भी एडवांस फ्लैश नेचर का। तो जल्दी से जल्दी इसको पकड़ते हैं यार, जल्दी से आजा प्लीज़ यार। तो यहाँ पे मेरा नेट फिर से हकता हुआ, तो यहाँ पे आया नहीं एक बॉल में। एंड दूसरा अल्ट्रा बॉल, भाई आजा प्लीज़। तो यहाँ पे आ चुका है, नाइस यार, दो ही बस अल्ट्रा बॉल लगे हैं इसको पकड़ने में, ज़्यादा मेरा खर्च भी नहीं हुआ पोके बॉल। तो ये आ गया। तो देख सकते हो गाइज ये नेचर फ्लैश नेचर टू का है। तो यहाँ पे मुझे एक ग्राउडॉन मिल चुका है। एंड आप मुझको बताना इस ग्राउडॉन को अगर मैं टीम में रखूँ रखूँ या फिर नहीं। ओके, तो ज़रूर कमेंट में बताना यार मैं ग्राउडॉन को रखूँ या फिर नहीं टीम में। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा नेटवर्क क्या ही हग रहा है। तो चलो हम लोग देखते हैं दूसरा जो फ्लैश नेचर का पोकेमॉन है कौन सा है। तो यहाँ पे एक हो हो है, तो हो को मैं तो पकड़ने वाला नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास पहले से फ्लैश हो है। तो गाइस ये वाला वीडियो बस यही तक था। ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा यार कमेंट में ज़रूर बताना। एंड चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाइस मिलता हूँ ऐसी कोई न्यू वीडियो के अंदर, तो तब तक के लिए बाय।
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.